हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का SSG GURUKUL के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपसे एक बहुत ही शानदार सी चर्चा करने आया हूं और मैं आपको बता दूं, यह चर्चा आप मेरे पीछे देख पा रहे होंगे। आज हम पूरी की पूरी चर्चा करने वाले हैं उत्तर प्रदेश पुलिस में जो बहुत दिनों से ढिंढोरा पिट रहा है उत्तर प्रदेश पुलिस में दरोगा भर्ती को लेकर। आज मैं दरोगा भर्ती को लेकर आपको एक ऐसा न्यूज बताने आया हूं जिससे आपके अंदर ना दरोगा भर्ती को लेकर और एक नया प्रकार का मोटिवेशन पैदा होगा। आपके सामने इस वीडियो को लाने के पीछे का मेरा तात्पर्य यही है कि आप थोड़ा सजग हो जाएं, आप थोड़ा एक्टिव हो जाएं, क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार अब एक्टिव मोड में आ गई है। उत्तर प्रदेश सरकार ने इस बार ठान लिया है कि बहुत हुआ, अब हमें भी अपने युवाओं को रोजगार देना है। ठीक है बच्चों, तो चलिए हम बात करते हैं। और एक न्यूज आपने दो से तीन दिन पहले देखी होगी, ये न्यूज है ना, ये न्यूज आपने दो से तीन दिन पहले देखी होगी, है ना। और ये जो न्यूज है वो योगी आदित्यनाथ जी के ट्विटर हैंडल पे थी और इसमें उन्होंने कहा था कि हम अगले दो वर्ष के अंदर उत्तर प्रदेश पुलिस एक लाख नौजवानों को भर्ती करने जा रहे हैं। जब भी आप उत्तर प्रदेश पुलिस की बात करते हैं ना, जैसे आपके जुबान पर एक शब्द आता है उत्तर प्रदेश पुलिस, आप तुरंत जान जाते हैं कि सर उत्तर प्रदेश पुलिस में अगर वैकेंसियां आएंगी तो आएंगी किसमें। इसमें इन्होंने जैसे घोषणा की है कि एक लाख पद होंगे, इसमें से बीस प्रतिशत जो पद होंगे वो सिर्फ महिलाओं के लिए होंगे। अब उत्तर प्रदेश पुलिस में जो वैकेंसियां हैं वो आने वाली किसकी हैं? देखो, कांस्टेबल की भर्ती अभी रनिंग में है, कांस्टेबल की भर्ती रनिंग में है। जेल वार्डर बहुत दिनों से आया नहीं है, फायरमैन की वैकेंसियां बहुत दिनों से आई नहीं है। लेकिन जो मुद्दे का विषय है वो क्या है? उत्तर प्रदेश दरोगा, है ना। ये है उत्तर प्रदेश जो दरोगा की जो वैकेंसी है बच्चों, ये एक बहुत बड़ा विषय है, क्योंकि बहुत दिनों से, बहुत दिनों से हल्ला हो रहा है कि भैया पद आने वाले हैं, यूपीएसआई के पद आने वाले हैं, UP SI के पद आने वाले हैं, और ये पद कब तक आएंगे उसकी एक सु-, उसकी जो ना गुत्थी योगी आदित्यनाथ जी ने अपने इस पोस्ट से सुलझा दी थी। इन्होंने प्रॉपर वीडियो को, वीडियो आपने इनका देख लिया होगा, यही वीडियो जो आप ये देख पा रहे होंगे, एक मिनट इकतालीस सेकंड का जो वीडियो आसपास वायरल हो रहा था, इसमें इन्होंने स्वयं बोला है कि हम उत्तर प्रदेश पुलिस में वैकेंसियां लाने वाले हैं। अब दरोगा में जो पद आएंगे वो चार हजार से लेकर चार हजार से लेकर छह हजार तक, याद रखना भैया, चार हजार से लेकर छह हजार तक पद आने वाले हैं। उत्तर प्रदेश दरोगा में चार हजार से लेकर छह हजार पद आने वाले हैं। निश्चिंत रहिएगा आप लोग। जो भी विद्यार्थी दरोगा बनने के सपने को लेकर अपने मन में उसे पाले हुए हैं या वो इसलिए बैठे हैं कि भैया वैकेंसियां आएंगी तभी तैयारी करूंगा, तो मैं उन बच्चों को एक दिशा निर्देश देना चाहता हूं एज अ your mentor.
या एज अ योर टीचर कि आप लोग जुट जाइए तैयारी में, क्योंकि अगर आपने अभी से तैयारी नहीं की और आप इसलिए बैठे रहे कि जब वैकेंसी आएंगी मैं तभी तैयारी करूंगा, तो हो सकता है हमें इसके जो परिणाम है वो नकारात्मक देखने को पड़ जाए, है ना। इसीलिए आपको ऐसा नहीं करना है, अभी से तैयारी करनी है। अगर तैयारी करेंगे तो इस पूरी परीक्षा का पैटर्न क्या होता है, हम बात करेंगे पिछले वाले पैटर्न को लेकर, क्योंकि ऐसी अफवाह उड़ रही है। जब मैं अभी सर से बात कर रहा था तो सर ने मुझे बताया था कि शैलेंद्र सर, अभी हमने एक बात सुनी है कि उत्तर प्रदेश दरोगा के अंतर्गत, उत्तर प्रदेश दरोगा के अंतर्गत इस बार हो सकता है कि मुख्य परीक्षा भी हो। एक बार आपने देखा होगा 2014 की वैकेंसी यूपी पुलिस कांस्टेबल की मुख्य परीक्षा कराई तो उन्होंने लिखित परीक्षा। इस बार ऐसा सुनने में आ रहा आ रहा है कि जो भी धोखाधड़ी या नकल होती है या पेपर लीक जैसे मामले होते हैं, इन पर रोक लगाने के लिए, क्योंकि उत्तर प्रदेश में जो उपनिरीक्षक का पद है ये बड़ा पद माना जाता है, इसके लिए हम क्या कराने वाले हैं, प्रीलिम्स कराएंगे और फिर मेंस कराएंगे, उसके बाद फिजिकल कराएंगे। हो सकता है पहले प्रीलिम्स फिर फिजिकल फिर मेंस हो, लेकिन हाँ संभावनाएं हैं कि इस बार आपको मुख्य परीक्षा से गुजरना पड़ सकता है। हम बात कर लेंगे पूरे के पूरे प्रोसेस को कि आखिर उत्तर प्रदेश दरोगा के अंतर्गत प्रोसेस क्या है, उसकी एक प्रक्रिया क्या होती है। स्टेज फर्स्ट है ना, इसमें लिखित परीक्षा होगी। स्टेज सेकंड में शारीरिक मानक परीक्षण एवं दस्तावेज सत्यापन होता है। स्टेज थर्ड में शारीरिक दक्षता परीक्षा होती है और लास्ट में आपकी चिकित्सा परीक्षण होता था। ये पुराने वाले पैटर्न के अनुसार मैं आपको बता रहा हूं। हो सकता है लिखित परीक्षा में इस बार आपको दो स्टेज देखने को मिल जाए, है ना, प्रीलिम्स और मेंस। प्रीलिम्स और मेंस आपको दो स्टेज देखने को मिल जाए। तो आपको पहले से प्रिपेयर होना यार। आप लोग ये सोच लीजिए यार तीन परीक्षा हो जाएंगी फिर मैं तैयार हूं। आप लोग तो वो नौजवान हो कि पीसीएस में आठ आठ पेपर होते हैं, उसको क्वालिफाई करके आप नौकरी ले जाते हो। तो ये तो छोटी सी परीक्षा है, आप प्रिपेयर हो जाओ, अभी से तैयार हो जाओ, जुट जाओ कि यार इस बार तो नौकरी लेनी ही लेनी है। प्रत्येक स्टेज के बारे में हम चर्चा करेंगे आज कि आखिर कैसे कैसे इसका प्रॉपर पैटर्न चलेगा। तो सबसे पहले शैक्षिक योग्यता, अगर आप यूपीएसआई की बात करते हैं, उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल में दरोगा की बात करते हैं, उत्तर प्रदेश पुलिस में दरोगा की बात करते हैं, तो आप देख पाओगे बेटा कि इसमें जो क्वालिफिकेशन होती है ना, इसमें जो क्वालिफिकेशन होती है वो स्नातक होती है। आप स्नातक में चाहे बीएससी किए हो, है ना, स्नातक में आप चाहे बीएससी किए हो, आप चाहे बीए किए हो, आप चाहे बीकॉम किए हो, आप चाहे बीटेक किए हो, या उसके समकक्ष आपने कोई परीक्षा पास करी हो, इसके समकक्ष आपने कोई भी परीक्षा पास करी हो, आपको इसमें क्या है, दरोगा बनने का पूरा मौका है। आप प्रॉपर तरीके से फॉर्म भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद सर सेकंड स्टेज में क्या होगा, सेकंड स्टेज में आपको बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस फॉर्म को भर कब पाएंगे, किस कंडीशन में आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो इसमें आयु सीमा क्या होती है भाई, इसमें जो एज लिमिट है वो क्या है। अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं तो 21 वर्ष से लेकर के 28 वर्ष आपकी उम्र होनी चाहिए। अगर आप सामान्य श्रेणी में आते हैं, जनरल कैटेगरी में आते हैं, तो भाई आपकी जो एज है ना वो 21 से 28 होनी चाहिए। और इसमें जो एज रिलैक्सेशन है वो किन किन लोगों के लिए है, आयु सीमा में छूट ओबीसी, एससी और एसटी के लिए पांच वर्ष की छूट होती है। यानी उत्तर प्रदेश के अंदर, उत्तर प्रदेश के अंदर चाहे वो एससी हो, एसटी हो या ओबीसी हो, आपको सभी को पांच वर्ष की छूट दी जाती है। अगर हम अदर स्टेट की बात करें तो अदर स्टेट के जो अभ्यर्थी हैं वो सामान्य में ही आएंगे, तो उनके लिए वही है जो सामान्य के लिए है। तो इक्कीस वर्ष से अट्ठाईस वर्ष है। अगर आप इक्कीस वर्ष से लेकर अट्ठाईस वर्ष के हैं तो आप इस परीक्षा के लिए फॉर्म भर सकते हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। जो सेकंड स्टेज होगी वो होगा आपका क्या भाई, लिखित परीक्षा। लिखित परीक्षा के बारे में हम चर्चा करेंगे, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें शारीरिक दक्षता परीक्षा क्या होती है, शारीरिक परीक्षा में इसमें क्या-क्या होता है। तो अगर हम हाइट की बात करें तो मेल के लिए हाइट कितनी है, मेल के लिए हाइट याद रखो भाई, मेल के लिए हाइट की बात करें तो एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर है और फीमेल के लिए हाइट जो है एक सौ बावन सेंटीमीटर है। अगर एसटी की बात करें तो एसटी में मेल के लिए एक सौ सात सेंटीमीटर और फीमेल के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर, ये हाइट है। चेस्ट अगर मेल की बात करें तो जनरल, ओबीसी और एससी के लिए जो चेस्ट होता है वो उन्यासी होता है और पांच सेंटीमीटर फुलाव मांगता है ना। पांच सेंटीमीटर बच्चों क्या है, ये आपका फुलाव है, आपको पांच सेंटीमीटर सीना फुलाना पड़ेगा, तो आप ये याद रखेंगे। एसटी की बात करें सतहत्तर सेंटीमीटर होता है और इन, इन, इनके लिए भी पांच सेंटीमीटर का फुलाव चाहिए होता है ना, इनके लिए भी कितना फुलाव है, पांच सेंटीमीटर का फुलाव होता है। तो आप ये जान सकते हैं विश्व किसान शारीरिक दक्षता परीक्षा में। हम बात करें कि सर जो हमारा शारीरिक दक्षता परीक्षा में रेस की रेस क्या है, तो रेस की बात करें बच्चों, फिजिकल की बात करें तो मेल में चार पॉइंट आठ किलोमीटर अट्ठाईस मिनट में है और फीमेल में दो पॉइंट चार किलोमीटर सोलह मिनट में है। याद रखना मेल और फीमेल का मैंने अलग-अलग इसीलिए बताया है क्योंकि इस बार जो वैकेंसियां आएंगी ना बच्चों, अगर सपोज करिएगा इस बार छह हज़ार पद आपके लिए आए, मैं एक मोटा मोटा बता रहा हूं, अगर आपके लिए छह हज़ार पद आए तो छह दूनी बारह, लगभग कितने बीस प्रतिशत पद किसके लिए होंगे, ये महिलाओं के लिए। बारह सौ पद इसमें, बारह सौ पद सिर्फ महिलाओं के लिए होंगे, क्योंकि अब घोषणा कर दी है आपके योगी जी ने कि बीस प्रतिशत हम बेटियों को भर्ती करने वाले हैं, तो बेटियां भी तैयार हो जाएं, इस बार कमर कस लें कि भैया अगर छह हज़ार पद आए तो बारह सौ बेटियों का सिलेक्शन होना है, चार हज़ार पद आए तो लगभग आठ सौ बेटियों का सिलेक्शन होना है। ठीक है, चलो हम आगे बात कर लेते हैं कि सर जो परीक्षा होगी, परीक्षा का पैटर्न क्या है यूपीएसआई में, तो ऑनलाइन परीक्षा चार सौ अंकों की होनी है, है ना। प्रत्येक अंक, प्रत्येक प्रश्न जो है वो टू पॉइंट फाइव अंक का होता है, यानी जो परीक्षा आपकी होती है बच्चों, जो आपकी परीक्षा होती है वो चार सौ अंकों की होती है। एक प्रश्न टू पॉइंट फाइव अंक का होता है।
दो घंटे समय निर्धारित किया गया है। पेपर जो है ना वो हिंदी और अंग्रेजी दोनों में आता है। जो हिंदी है वो हिंदी में आएगी, वो तो सभी जो जानते हैं, नॉर्मल प्रक्रिया है। पेपर आपका हिंदी और अंग्रेजी दो, दो भाषाओं में ये छापा जाता है। इसमें अगर हमसे बात कर लेते हैं प्रॉपर प्रॉपर जो आपकी परीक्षा में कैसे कैसे प्रश्न बनते हैं तो आप यह देख सकते हो। अगर हम बात करें जो सेगमेंट है, चार सेगमेंट आते हैं। हिंदी से चालीस प्रश्न आएंगे, कितने नंबर के? सौ नंबर के, है ना। आपका मूल विधि है, संविधान है और जनरल नॉलेज, चालीस प्रश्न आएंगे सौ नंबर के। मैथमेटिक्स चालीस प्रश्न आएंगे सौ नंबर के और रीजनिंग चालीस प्रश्न आएंगे सौ नंबर के। टोटल एक सौ साठ प्रश्न हैं और टोटल चार सौ नंबर है। इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। हाँ, इसमें आपसे यह जरूर कहा जाता है कि आपको प्रत्येक सेगमेंट में अलग-अलग क्वालिफाई करना है। अगर आप अलग-अलग क्वालिफाई नहीं कर पाए तो आप इसमें बिल्कुल भी आप आगे के लिए बढ़ ही नहीं पाएंगे। तो ये हमारा पूरा का पूरा प्रोसेस मैंने आपको बता दिया है UP SI के लिए। और मैं आपको बता दूं बहुत ही जल्द आपको ये वैकेंसियां देखने को मिल सकती हैं, इसीलिए जुट जाइए, तैयारी करिए और मस्त तरीके से लग जाइए। इसी प्रकार के नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, हमारा Telegram channel SSG GURUKUL official उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। साथ ही साथ हर प्रकार की अच्छी अपडेट के लिए हमारा एप्लीकेशन जरूर ज्वाइन करिए, प्ले स्टोर से जाइए, डाउनलोड करिए। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद।